हेलो दोस्तों, आज हम Unboxing करने वाले हैं Boult drift smartwatch का। तो इस watch के अंदर हमें कौन-कौन से फीचर्स देखने को मिलते हैं और ये watch हमें लेनी चाहिए या नहीं, वो मैं इस वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। दोस्तों, ये watch मैंने फ्लिपकार्ट से बिग बिलियन डेज़ में ख़रीदा था, तो अभी ये मुझे एक हज़ार छः सौ में मिल गया है। अगर आप किसी और टाइम लेंगे तो आपको ये ढाई हज़ार में मिल जाएगा। तो चलिए watch के बारे में आपको बता देता हूँ। तो ये रहा इसका बॉक्स। इस साइड आपको Boult की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। यहाँ ऊपर की साइड में आपको पांच फीचर्स दिए गए हुए हैं, जैसे कि इस watch के अंदर हमें health monitoring, one year warranty, ergonomic design, I P one sixty eight protection. इसके watch के अंदर हमें सिक्सटी स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं। बॉक्स के पीछे की साइड में यहाँ आपको मार्केट price दिया गया हुआ है, जो कि लगभग आठ हज़ार है। ये watch मैंने ब्लैक कलर में परचेस किया हुआ है। यहाँ आपको Boult की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। तो चलिए अभी बॉक्स को ओपन करके देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है। तो चलिए अभी बॉक्स ओपन करते हैं। तो बॉक्स मैंने ओपन कर दिया है। यहाँ हमें एक यूज़र मैनुअल मिलता है, तो इसको रखते हैं साइड में, इसको बाद में देखते हैं। यहाँ हमें एक smartwatch देखने को मिलता है, इसको रखते हैं साइड में, इससे बाद में देखते हैं। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर हमें एक यूएसबी केबल मिलता है जो कि मैग्नेटिक है। इससे हम smartwatch को चार्ज करेंगे। तो इसको रखते हैं साइड में। तो इसके अंदर हमें और एक वारंटी कार्ड देखने को मिलता है, इसको रखते हैं साइड में। तो चलिए अभी यूज़र मैनुअल को देखते हैं। तो वो उसको चलाने से पहले यूज़र मैनुअल को ज़रूर पढ़िएगा। तो इसके अंदर हमें सभी फीचर्स डिटेल्स बाय डिटेल दिए हुए हैं, तो इससे पढ़ के हम smartwatch चलाएंगे। तो इसको रखते हैं साइड में। इस तो ये रही हमारी watch, आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन। watch दिखने में काफ़ी अच्छी दिख रही है, आप देख सकते हैं। यहाँ स्ट्रैप्स की बात करें तो ये स्ट्रैप्स काफ़ी सॉफ्ट है और इससे हमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होएगा। यहाँ अपने को Boult की ब्रांडिंग देखने को मिलती है।
इस साइड भी हमें Boult की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, आप देख सकते हो। watch के पीछे की साइड यहाँ हमको सभी सेंसर देखने को मिलेंगे और यहाँ हम यूएसबी चार्जिंग केबल कनेक्ट करके हमारा smartwatch
चार्ज करेंगे।
यहाँ से हम स्ट्रैप्स को रिमूव करके दूसरा स्ट्रैप्स लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं, यहाँ से चेंज कर, कर सकते हैं। watch की दूसरी साइड देखें तो यहाँ हमको एक बटन मिलेगा, तो ये घूमता है बट उसका घूमने का कुछ काम नहीं है, सिर्फ इसको दबा के ऑन ऑफ watch को ऑन ऑफ कर, कर सकते हैं। watch की दूसरी साइड में यहाँ हमको एक स्पीकर देखने को मिलेगा जो कि हमें कॉल करते वक्त हमको काम में आएगा। तो watch का आप बॉडी देख सकते हो, तो watch का बॉडी हमको प्लास्टिक का मिलेगा। तो इस watch का वेट लगभग 45 ग्राम से, तो हमें पहनने में से कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो चलिए अभी रेपर को हटा हटा देते हैं। तो अभी बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे और हमारा watch चालू हो जाएगा। तो हमने हमने अभी watch को ऑन कर दिया है। तो यहाँ हमको सभी फीचर्स देखने को मिलेंगे। तो बैक जाने के लिए हमको बटन को प्रेस करना है, तो हम बैक आ जाएंगे। राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ हमको सभी फीचर्स देखने को मिलेंगे। नीचे से ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ हमको सभी फीचर्स देखने को मिलेंगे। तो इस watch के अंदर हमें जो जो फीचर्स दिए गए हुए हैं वो आप यहाँ देख सकते हो। इस फीचर्स के बारे में आपको एक एक करके फुल्ली डिटेल्स में समझाऊंगा। अगर आप ऊपर से नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आपको कुछ फीचर्स दिए दिए गए हुए हैं, जैसे कि पहला ऑप्शन do not disturb का ऑप्शन अपने को आपको देखने को मिलेगा। दूसरा ऑप्शन यहाँ आपको ब्राइटनेस एडजस्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इससे हम कम ज़्यादा कर सकते हैं, इससे हम आउटडोर में भी यूज़ कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन हमें टाइमर का मिलता है, यहाँ से हम आपको जो भी टाइमर चाहिए वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। अगर आपको पाँच दस का मिनट टाइमर चाहिए या पंद्रह बीस मिनट का टाइमर चाहिए तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। आप कस्टमाइज़ करके भी यहाँ से अपना जो भी टाइमर चाहिए वो आप सेट कर सकते हो। चौथा ऑप्शन हमें कैमरा कंट्रोल का मिलता है, जो कि हम मोबाइल को कनेक्ट करके फ़ोटो खींच सकते हैं। यहाँ पांचवा पांचवा ऑप्शन हमें फ्लैश लाइट का मिले मिलेगा, जो कि फ्लैश लाइट ऑन किया तो हमें जो डिस्प्ले वो ब्राइट मिलेगा, इससे हमें अंधेरे में थोड़ा हेल्प मिलेगा। छठा ऑप्शन हमें सेटिंग्स का मिलेगा, तो मैं आपको एक एक करके सभी सेटिंग्स बता देता हूँ।
यहाँ सबसे पहले हमें एक्टिविटी डाटा मिलता है। यहाँ हमने दिन भर में जो भी एक्टिविटी किया होगा वो यहाँ सब शो करेगा, जैसे कि कितने स्टेप्स हमने चला है, कितना डिस्टेंस गेन किया है, या हमने कैलोरी कितनी गेन की है, वो आपको यहाँ सब कुछ बताएगा। तो बैक जाने के लिए हम लेफ्ट से राइट स्वाइप करेंगे इस तरह, तो हम बैक आ जाएंगे। दूसरा ऑप्शन हमें फ़ोन का मिलेगा। तो फ़ोन में जाने के बाद यहाँ हमको रिसेंट कॉल्स मिलेंगी, जो कि हमने रिसेंट में किसी को कॉल करेगा किया हुआ रहेगा तो दिखाएगा। यहाँ हमको एक डायल पैड मिलता है, जो कि यहाँ से हम जो, जो भी नंबर रहेगा वो डायल करके कॉल कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन हमें कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट्स का मिलेगा, तो यहाँ से हम अपने फेवरेट कॉन्ट्रैक्ट को सेव करके रख सकते हैं। तो मैक्सिमम हम आठ कॉन्टैक्ट को यहाँ सेव कर सकते हैं। तो हम बैक अभी जाएंगे। बैक आने के बाद दूसरा तीसरा ऑप्शन हमें स्लीप का मिलेगा। तो हम रात में कितना सोए थे ये वो यहाँ हमको सभी डिटेल्स दिखाए। इसके बाद यहाँ हमको हार्ट मॉनिटरिंग सेंसर देखने को मिलता है, जो कि हमारा हार्ट का काउंट बताता है। तो अभी हमने watch को पहना नहीं है, तो ये हमको प्रॉपरली बता रहा है कि आपने watch पहना नहीं है। तो अभी बैक जाएंगे। इसके बाद यहाँ हमको ब्लड प्रेशर सेंसर देखने को मिलता है, जो कि हमारा ब्लड सेंसर ब्लड प्रेशर दिखाता है। तो हमने ये watch अभी पहना नहीं है, तो ये बता रहा है कि आप watch पहनिए। इसके बाद हम हम हमको इसके अंदर S P O two sensor देखने को मिलता है, जो कि हमारे शरीर के अंदर कितना ऑक्सीजन लेवल है वो इसके अंदर हमको दिखाता है। इसके बाद यहाँ हमको सिक्सटी स्पोर्ट्स मोड मिलेंगे, जैसे रनिंग, साइकिलिंग वगैरह वगैरह जो भी रहेगा वो आपको यहाँ सभी दिख दिए गए हुए हैं, आप देख सकते हो। यहाँ नीचे से हम कस्टमाइज करके अपना जो भी स्पोर्ट्स मोड रहेगा दूसरा वो यहाँ से ऐड कर सकते हैं। यहाँ हमको एक वेदर का ऑप्शन मिलेगा, देखने को मिलता है, जो कि हम मोबाइल को कनेक्ट करके सब कुछ देख सकते हैं। यहाँ मैसेज का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो भी हम हम लोगों के हम लोगों को मैसेज आएंगे वो यहाँ शो करेंगे। यहाँ हमको एक ए आई वॉइस मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। यहाँ कैमरा कंट्रोल मिलता है, वो यहाँ से हम फ़ोटो खींच सकते हैं। यहाँ हमको एक स्मार्ट स्टॉप watch देखने को मिलता है, जो कि यहाँ से हम टाइमर टाइम लगा सकते हैं। इसके नीचे यहाँ हमको एक अलार्म अलार्म का ऑप्शन मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। तो इससे हम अभी smartwatch से सेट नहीं कर सकते, इसके लिए हमको Boult का ऐप डाउनलोड करके उससे सेट करना पड़ेगा अलार्म। इसके नीचे हमको म्यूज़िक का ऑप्शन देखने को मिलते हैं, यहाँ से हम म्यूज़िक को ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ से हम साउंड को कम ज़्यादा कर सकते हैं और आगे पीछे म्यूज़िक ले सकते हैं। यहाँ हमको टाइमर टाइमर का ऑप्शन देखने को मिलता है, वो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। यहाँ फ्लैश लाइट का या फाइंड फ़ोन का फीचर्स देखने को मिलता है। अगर आपका डिवाइस कहीं और रहेगा तो यहाँ से हम मोबाइल, जो भी डिवाइस मोबाइल रहेगा उससे ढूंढ सकते हैं। यहाँ आपको तीन गेम्स मिलेंगी, देख सकते हो। तो पहला गेम कुछ ऐसा है, इसके बारे में मुझे कुछ पता नहीं है। यह हमको एक रॉकेट का गेम मिलता है, आप देख सकते हैं। इसे आप खाली टाइम में यूज़ एंजॉय कर सकते हो। इसके बाद हमको एक बर्ड का कुछ गेम मिलता है जो कि आपको खाली टाइम में काफ़ी हेल्प करेगा टाइम पास के लिए। लास्ट में हमें ओदर्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो इसके अंदर हम जाएंगे तो यहाँ सबसे पहले हम डिस्प्ले में जाते हैं, बाकी फीचर्स आपको बाद में बताता हूँ। आप देख सकते हो तो डिस्प्ले में जाएंगे। इसके बाद सबसे पहले आप ब्राइटनेस का ऑप्शन अपने अपने को देखने को मिलेगा, जो कि हम ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, आउटडोर इंडोर में यूज़ कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन हमें ऑटो लॉक का मिलेगा, जो कि हम स्क्रीन का टाइमर, जो भी ऑन ऑफ का टाइमर है वो सेट कर सकते हैं। यहाँ से हमको जो भी ऐप्स को जिस तरह रख रखना है उस तरह रख सकते हैं। तो यहाँ हमको हनी बिन की तरह सब ऐप्स देखने को मिलेंगे, तो इससे हम यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ तीसरा ऑप्शन हमें watch पेजेस का देखने को मिलते हैं, तो यहाँ से हमको जो भी पेज watch का वॉलपेपर रखना है वो यहाँ से रख सकते हैं। तो मैंने यह भी रख दिया है। तो इसे लॉन्ग पर प्रेस करेंगे तो यहाँ से भी हम watch फेसेस रख सकते हैं, जो भी हमको वॉलपेपर चाहिए वो यहाँ रख सकते हैं। इसके बाद तो अभी लिस्ट व्यू में रखेंगे इस तरह। इसके बाद यहाँ हमको डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन देखने को मिलता है।
तो इसके नीचे हम, हमें यहाँ लो पावर मोड देखने को मिलता है, जिससे हमारा ब्राइटनेस लेवल कम हो जाता है। यहाँ से हमको, हम watch को म्यूट या रिंग वाइब्रेशन मोड पे रख सकते हैं। इसके नीचे हमें सिस्टम का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसमें जाने के बाद यहाँ से हमको watch को रिस्टार्ट कर सकते हैं या पावर ऑफ कर सकते हैं, यहाँ से रिसेट watch कर, कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ अबाउट के जाने के बाद यहाँ आपको ऐप डाउनलोड ऐप का क्यूआर कोड मिलता है, जहाँ से आप लोग ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। watch की राइट साइड में हम स्वाइप करेंगे तो यहाँ हमको messages, activity data, phone, steps जैसे सभी फीचर्स देखने को मिलते हैं। आप देख सकते हो, म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ से आप सभी एक्टिविटी डाटा देख सकते हैं। तो watch के बारे में आप, मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, जो कि आपको watch को एक बार पहन के दिखाता हूँ watch कैसे दिखती है। तो मैं आपको अभी हार्ट मॉनिटरिंग करके दिखाऊंगा। हार्ट मॉनिटरिंग के लिए ये एक मिनट का टाइम लेता है। तो एक मिनट में जो भी आपका हार्ट काउंटर आएगा वो यहाँ दिखाएगा। तो फ़िलहाल अभी मेरा 81 आ गया है। तो ये यहाँ से आप देख सकते हो, चेक कर सकते हो। तो मैंने आपको watch के सभी फीचर्स एक्सप्लेन कर दिए हैं। तो watch के बारे में एक ही बात मैं कहना चाहूँगा कि ये watch काफ़ी अच्छा है, आप इसे परचेस कर सकते हो। अगर आपको ये watch परचेस करनी रहेगी तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ से आप इस watch को ख़रीद सकते हो। तो watch के बारे में आपको कुछ डाउट रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए। इस watch को चलाने के लिए आपको Boult drift का ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। ऐप को डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जा सकते हो या watch में दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन करके ऐप को डाउनलोड कर सकते हो।